आज यहाँ IIT जम्मू के academic complex और hostel का लोकार पड़ भुआ है मैं देख रहाँ नव जवानों का उच्छा अदभूत दिखता है इसके साथ-साथ IIT बिलाई, IIT तिरुपती, IIIT DM कुर्णूल, Indian Institute of School कानपूर उत्रा घंड और तिपुरा में Central Sanskrit University के permanent campus का भी लोकार पड़ किया गया है आज IIM जम्मू के साथ-साथ IIM बोद गया बिहार में और IIM विशागापटम के पस आंद्र में उसका भी उद्गाटन यहीं से हुआ है इसके अलावा अज NIT दिल्ली, NIT अरुणाचल प्रदेश, NIT दुरगापूर, IIT खड़कपूर, IIT बंबे, IIT दिल्ली, IISER बेरामपूर, IIIT लखनाओ, जैसे उच्च सिक्षा के आदुलिक संस्थानों में, academic blocks, hostel, library, auditorium, ऐसी कई सुविधाओं का भी लोकारपड हुआ है साथियों, दस साल पहले तक, शिक्षा और काउशल के खेत्र में, इस केल पर सोचना भी मुश्किल था लेकिन ये नया भारत है, नया भारत अपनी वर्तमान पीडी को आदुनिक सिक्षा देने के लिए, जादा से जादा खर्च करता है बीते दस साल में, देश में, रिकॉर्ड संख्या में, स्कूल, कॉलेज और युनिवर्सिटीज का अंदिरमान हुआ है यहां जम्मू कश्विर में ही, करीब पचास नए डिग्री कॉलेज स्थापित किये जा चुके, पचास ऐसे 45,000 से जादा बच्चों का, स्कूल में दाखिला कराया गया है और यह वो बच्चे, जो पहले स्कूल नहीं जाते थे और मुझे खुशी है, इन स्कूलों का सबसे जादा फाइदा, हमारी बेटियों का हुआ है आज वे घर के पास ही, बहतर सिक्षा हासिल कर पा रही है एक वो दिन थे, जब स्कूल चलाए जाते थे एक आज का दिन है, जब स्कूल सजाए जाते है आज जब्मू कश्मीर में स्वास्त सेवाओं में भी तेजी से सुधार हो रहा है 2014 से पहले जब्मू कश्मीर में मेडिकल कॉलेज की संख्या सिर्फ चार थी यही वही आज मेडिकल कॉलेज की संख्या बढ़कर चार से बढ़कर बारा हो गई है 2014 में MBBS की 500 सिटों के मुकाबले आज 1300 से अधीक MBBS की सिट यहाँ पर है 2014 से पहले यहाँ पर एक भी मेडिकल पीजी की सिट नहीं थी वही आज उनकी संख्या बढ़कर 6500 से अधीक हो गई है चार सालों में हाँ करीब 45 नए नर्सिंग और परामेडिक कॉलेज खोले जा चुके है इनमें सेकडों नई सीटे जोड़ी गई है जम्मु किश्वीर देश का ऐसा राज्य है जहाँ दो एल्फ बढ़ रहे है इनमें से एक एक एम जम्मु का उद्गाटान आज करने का मुझे सवभाग मिला है जो बड़ी उम्मर के साथ ही यहां आए हैं जो मुझे सुन रहे हैं उनके लिए तो यह कलपना से भी परे था आजादी के बाद के अनेक दसकों तक दिल्ली में ही एक एम्स हुआ करता था गंबीर बिमारी के इलाज के लिए आपको दिल्ली जाना पड़ता था लेकिन मैंने आपको यहां जम्मू में ही एम्स की गारंटी दी थी और यह गारंटी मैंने पूरी करके दिखाई है बीते देस वर्सों में देश में पंदरा नए एम्स विकृत हुए है उनमें से एक जम्मू में आज आपकी सेवा के लिए तयार है और एम्स कश्पीर भी तेजी से काम चल रहा है भाई और भहनों आज हम एक नया जम्मू कश्पीर बनते हुए देख रहे हैं प्रदेश के विकास पे सब्से बड़ी दिवार आर्टिकल 370 की थी आर्टिकल 370 की थी इस दिवार को बाज पाकिस सरकार ने हटा दिया है अब जम्मू कश्पीर एक संतुलित विकास की और बढ़ रहा है और मैंने सुना है चाहिद इसी हपते यह 370 को लेकर के कोई फिल्म आने वाली है मुझे लगता है आपका जैजैकार होने वाला है पुरे देश में मुझे पता नहीं है फिल्म कैसी है मैंने कलीश कहीं किसी टीवी पे चुना कैसी कोई 370 पे फिल्म आ रही है अच्छा है लोगों को सही जानकारी मिलने में काम आएगी साथियों यह 370 की तांकत देखिए 370 जाने के करण आज मैंने हिम्मत के साथ देश वास्यों को कहां है कि अगले चुनाव में भाजपा को 370 दीजिए और एंडिये को 400 पार कर दीजिए अब प्रदेश का कोई भी लाका पीछे नहीं रहेगा सम्मिलकर आगे बढ़ेगे यहां जो लोग दसको कोंता का भाव में जी रहेते उन्हें भी आज सरकार के होने का एसास हुआ है आज आप देखिए गाओ गाओ एक नई राजनिती की लहर चल पड़ी है परिवारवाद ब्रस्टाचार और तुस्टी करण के खिलाब यहां के नवजवानों ने बिगुल फुग दिया है आज जम्मु कश्मीर का हर नवजवान अपना भविश्य खुद लिखने के लिए आगे निकल रहा है जहां कभी बंद और हर्तान का सन्नाता रहता था वहां अब जिन्दगी की चहल पहल दिखाई देती है सांतियों दिन लोगों ने जम्मु कश्मीर में दसकों तक सरकार तलाई उन्होंने कभी आपकी आशाओं आकांशाओं की परवा नहीं कि पहले कि सरकारों ने तो यहां रहने वाले हमारे फोजी भाईयों तक का संबान नहीं किया कॉंग्रेस सरकार 40 साल तक फोजीों से जूठे देती रही जूठ बोलती रही कि बन रैंक बन पैंशन लाएगी लेकिन बन रैंक बन पैंशन का फाइदा बाजबा सरकार ने पूरा किया और आर ओपी की वज़े से यहां जम्मू के ही पूर्वस्थैनिकों को फोजीों को सोला सो करोड पेसे जादा मिले